हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका टीसीएस जोन में। तो हम बात कर रहे थे computer की, computer से जुड़ी जानकारियों की, फैक्ट्स की और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस की जो आएंगे। तो शुरू करते हैं हमारी क्लासेस को। computer, मैं देख लूं रिकॉर्डिंग चालू है क्या? जी बिल्कुल। तो computer की बात कर रहे थे, पिछले तीन क्लासेस से हम हिस्ट्री को पढ़ रहे थे। जरूरी है किसी भी चीज़ को जानने के लिए उसकी हिस्ट्री को पढ़ना बड़ा ज़रूरी है। तो हम हिस्ट्री को पढ़ रहे थे और बात कर रहे थे कि किस तरीके से हम computer में आगे बढ़े, कौन सी core technology generation by generation change होती रही, क्यों होती रही, पहले जनरेशन के computer कौन-कौन से थे, उनकी फुल फॉर्म पढ़ी हमने, एनिएक, एडवैक, एडसेक, यूनिवैक और आईबीएम 701। पहले जनरेशन के computer लेकिन हमेशा आउटपुट गलत आता था या जनरली गलत आता था, रिलायबल नहीं थे, विश्वसनीय नहीं थे, खर्चीले ज़्यादा थे और जो पार्ट्स थे, कोर टेक्नोलॉजी थी, वो ज़्यादा महंगी थी और उनकी लागत ज़्यादा थी और उनकी वजह से computer के आकार बड़े थे। तो धीरे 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 आईसी, वीएलएसआई, यूएलएसआई, इन्होंने, प्रोसेसर ने, इन्होंने computer के आकार को छोटा किया। तो अभी हम पढ़ रहे हैं, हमने देखा कि computer इनपुट लेता है, क्या लेता है? इनपुट लेता है और फिर क्या करता है? प्रोसेसिंग करता है। सर क्या करता है? प्रोसेसिंग करता है और फिर उसके बाद आउटपुट दे देता है। तो सर बात तो समझ में आ गई कि इनपुट लेता है, प्रोसेसिंग करता है, आउटपुट देता है। पहली बात तो कि इस अवधारणा के जनक कि computer इनपुट लेता है, प्रोसेसिंग करता है, आउटपुट देता है, इस अवधारणा के जनक हैं John Von Neumann. John Von Neumann इस अवधारणा के जनक हैं। जैसे computer साइंस के जनक एलन ट्यूरिंग है। computer की ये अवधारणा कि computer इनपुट यानी कि रो डाटा लेता है, input device से लेता है, फिर उसमें सीपीयू कैबिनेट प्रोसेसिंग करता है और आउटपुट यानी मॉनिटर की तरफ भेज देता है। और इस बीच में इन सबको कंट्रोल करने के लिए कंट्रोल यूनिट होता है। तो ये सारी अवधारणा जो है वो जॉन न्यूमैन की दी हुई है कि computer इनपुट लेता है, प्रोसेसिंग करता है, आउटपुट लेता है।
अच्छा, इसके बारे में बात करते हैं कि सर इनपुट देने के लिए क्या चीज काम में ली जाती है कि इनपुट दिया जाए, किसको इनपुट कहते हैं। सर प्रोसेसिंग करने वाली चीजें कौन-कौन सी है, कौन सा इक्विपमेंट है जो प्रोसेसिंग करता है। फिर सर कौन सी चीजें हैं जो आउटपुट होती हैं, हमको पता है क्या, तो देखते हैं। तो ये एक यूनिट है, एनाटॉमी है कि इनपुट, प्रोसेसिंग, आउटपुट। अब इसके बारे में बात करें कि प्रोसेसिंग क्या है सर, प्रोसेसिंग क्या है, तो आपको पता है कि प्रोसेसिंग प्रोसेसर करता है। कौन करता है? प्रोसेसर करता है। जो हमने पढ़ा था चौथी पीढ़ी में आया प्रोसेसर, ये करता है इसमें प्रोसेसिंग। प्रोसेसर क्या होता है सर? जो हर चीज को प्रोसेस करता है, लेकिन किन चीजों को, तो कहता है अर्थमेटिक, अर्थमेटिक और लॉजिकल डाटा को प्रोसेस करता है। अर्थमेटिक और लॉजिकल डाटा को। और हमने ये पिछली क्लासेस में पढ़ा था कि अर्थमेटिक डाटा कौन सा होता है, लॉजिकल डाटा कौन सा होता है। तो कहता है कि अर्थमेटिक जो होता है वो होते हैं आपके डिवाइड, आपका प्लस, मल्टीप्लाई और माइनस। और जो लॉजिकल डाटा होते हैं वो होते हैं greater than, less than, equal, equal not, greater than not, less than not, इनको हम कहते हैं लॉजिकल। और मैंने बताया था कि किसी भी डेटाबेस से, जैसे मान लो कोई भी व्यक्ति किसी से बड़ा हो सकता है, छोटा हो सकता है, इक्वल हो सकता है, या मैं यूँ कहूँ बराबर नहीं है तो या तो वो बड़ा होगा या छोटा होगा। बड़ा नहीं है तो इसका मतलब या तो बराबर है या छोटा है। तो इन्हीं को हम बोलते हैं लॉजिकल ऑपरेशंस या लॉजिकल डाटा पर काम करना। तो आपका जो प्रोसेसर है वो अर्थमेटिक और लॉजिकल डाटा पर काम करता है। इसको नोट करते चले आप धीरे धीरे, इसको नोट करते चलें धीरे धीरे। अब इस यूनिट में, इस यूनिट में कई चीजें होती हैं, इस यूनिट में कई चीजें होती हैं। हमारा ग्राफ वही रहेगा, इनपुट, फिर प्रोसेसिंग और फिर आउटपुट, और फिर आउटपुट। तो इसमें डिवाइस होती है, प्रोसेसिंग के लिए कुछ डिवाइसें यहाँ पर लगी होती हैं। ये कैबिनेट होता है, क्या होता है? कैबिनेट होता है, जैसे आप, जिसे आप सीपीयू कहते हैं। उस सीपीयू में ये काम होता है, उसी में ये कंट्रोल होता है किसके पास भेजना है, कौन काम करेगा, एएलयू के पास जाएगा कि सीयू के पास जाएगा, फिर आउटपुट के पास जाएगा। तो ये सारा प्रोसेस इसके अंदर होता है। इसमें क्या-क्या होता है, इसको हम कैबिनेट कह देते हैं। क्या कह देते हैं इसको हम? इसको हम कह देते हैं कैबिनेट।
कैबिनेट कह देते हैं हम इसको। इसमें क्या क्या होता है? इसमें प्रोसेसर होता है जो प्रोसेसिंग करता है। क्या होता है? प्रोसेसर, प्रोसेसर होता है इसमें। और क्या होता है इसमें? इसमें होता है हमारा एएलयू, जिसका फुल फॉर्म अभी आपको बताएँगे। इसके अंदर और क्या होता है? इसमें होता है हमारा सीयू। और क्या होता है? और इसमें होता है हमारा मेमोरी। ये सारी चीजें कैबिनेट को बनाती है। कैबिनेट तो क्या होता है? एक खोल होता है, एक डिब्बा होता है, जिसे computer का मस्तिष्क कहा जाता है। क्या कहा जाता है? computer का मस्तिष्क कहा जाता है। इसे computer का मस्तिष्क भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इस डिब्बे को computer का मस्तिष्क भी कहा जाता है। इसे computer का दिमाग भी कहा जाता है, ब्रेन ऑफ computer. लेकिन यहां कुछ चीज समझने वाली है। मस्तिष्क का मतलब होता है खोल, जो हमारा ये ऊपरी हिस्सा है ये पूरा, इसको हम बोलते हैं मस्तिष्क। लेकिन computer का दिमाग जिसको कहते हैं वो प्रोसेसर होता है, और दिमाग कहीं मस्तिष्क के अंदर होता है। कोई एक यूनिट है इस मस्तिष्क के अंदर, बहुत कुछ है, वहां पर एक दिमाग भी है। तो रियल में बात करें तो प्रोसेसर ही दिमाग होता है। इसे computer का दिमाग कहा जाता है। computer का दिमाग, ब्रेन ऑफ computer प्रोसेसर होता है रियल में। जिसकी बात हम कर रहे हैं वो रियल में प्रोसेसर होता है। मस्तिष्क क्या होता है? ये कैबिनेट होता है जिसमें बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन computer का दिमाग, दिमाग प्रोसेसर है सर। तो computer का दिमाग कहा जाता है। computer का क्या कहा जाता है? दिमाग कहा जाता है। अब बात आ जाते हैं कि एएलयू क्या है। तो एएलयू की फुल फॉर्म लिखिए, अर्थमेटिक। अभी मैंने आपको बताया कि प्लस माइनस जोड़ गुणा भाग जैसे काम अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट ही करता है। तो arithmetic logical unit, logical unit, arithmetic logical unit. CU की फुल फॉर्म होती है कंट्रोल यूनिट। क्या होती है? Control unit.
कंट्रोल यूनिट इसका फुल फॉर्म होता है। सीयू का काम ये होता है कि जब आपने इनपुट दिया उसको रिसीव करना, उस पर प्रोसेसिंग करवाने के बाद उसको कहाँ भेजना है, ये सारा काम कंट्रोल कौन करता है? सीयू करता है, कंट्रोल यूनिट करता है। फिर आते हैं मेमोरी। मेमोरी में हम क्या पढ़ते हैं? हमारे जितने भी स्टोरेज डिवाइस हैं, रैम, रोम, हार्ड डिस्क, ये सभी क्या हैं? मेमोरी के पार्ट हैं, जिनमें हम रैम पढ़ते हैं। रैम की फुल फॉर्म, रोम की फुल फॉर्म भी पूछ ली जाती है, और इसमें H D D, hard disk drive, ये भी हम पढ़ते हैं। तो इसको बोलते हैं हम मेमोरी। नोट करें इसको आप। जिक्र करते हैं दोबारा। ये जो प्रोसेसिंग यूनिट है इसकी बात हो रही है, तो इसको हम कहते हैं हमारा सीपीयू, कैबिनेट भी कह देते हैं। कैबिनेट का मतलब क्या होता है? कैबिनेट में बहुत सी चीजें होती हैं जो अपना अपना काम संभालती हैं। जैसे मंत्रिमंडल होता है, कैबिनेट होता है, उसमें अलग-अलग मंत्री को अलग-अलग प्रभार, अलग-अलग काम सौंप, काम सौंपा जाता है। जैसे कपड़ा विभाग, टेक्सटाइल, परिवहन का, तो ये सब अलग-अलग काम है जो अलग-अलग लोग देखते हैं। उसी प्रकार से ये कैबिनेट है जिसमें अलग-अलग यूनिट अपना अपना काम देखती हैं और उसके बाद जिसकी तरफ पहुंचाया जाना चाहिए उसकी तरफ पहुंचा दिया जाता है। लेकिन इसमें कितने जने हैं देखो, कितने यूनिट काम करती है, इतने यूनिट काम करती है स्पेशली, और इनके फुल फॉर्म बहुत जरूरी हैं। इस मस्तिष्क को, इस मस्तिष्क को हम ब्रेन ऑफ computer को हम, इसको हम computer का दिमाग भी कहते हैं और हार्ट ऑफ computer भी कहते हैं। याद रखना इसको, हार्ट ऑफ computer भी कह देते हैं। जिसको हम computer का दिमाग कहते हैं उसको हार्ट ऑफ computer भी कहा जाता है। बात एक ये brain of computer, heart of computer, processor को ही कहा जाता है, सीपीयू को ही कहा जाता है। जो रियल सीपीयू है वो यही है। इसको क्या कहते हैं? सीपीयू कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? सीपीयू। और इस सीपीयू में इतनी चीजें होती हैं। सीपीयू का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है। सीपीयू का फुल फॉर्म लिखिए आप, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट।
यूनिट, एक ऐसी इकाई जो केंद्रीय बिंदु है किसी भी काम को करने के लिए, रिसीव करने के लिए और आउटपुट देने के लिए। इसके बीच में सारा काम होता है। तो ये हमारी डिवाइस है, नोट करें इसको। इसके बाद हम इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस के नाम पढ़ेंगे और उसके बाद एक-एक इनपुट डिवाइसेस को पढ़ेंगे, किसने बनाया, इन्वेंट किसने किया, किस ईयर में किया, इसका अग्रज कौन है, ये क्या काम में आता है, हमने कभी देखे हैं क्या, वन बाय वन इसके बारे में बात करेंगे। तो इसको आप नोट डाउन कर लें। तो ठीक है, सीपीयू को ही computer का मस्तिष्क, computer का दिमाग और हार्ट ऑफ computer कहा जाता है। वैसे मस्तिष्क का मतलब बाहरी खोल से है, computer के दिमाग का मतलब प्रोसेसर से है, हार्ट ऑफ computer का मतलब भी प्रोसेसर से है। अब पढ़ते हैं इनपुट डिवाइसेस। हेडिंग डालें इनपुट डिवाइसेस। इनपुट डिवाइसेस के बगैर आप कमांड नहीं दे सकते कोई भी। Input device, input device अगर आपके पास होगी ही नहीं तो computer को आप संकेत कैसे देंगे, पॉइंट आउट कैसे करेंगे, कमांड कैसे देंगे, मैसेज कैसे भेजेंगे कि क्या आपको करना है। क्योंकि computer आपके बोली को नहीं समझता है, आज समझने लगा है, लेकिन input device वो भी इनपुट डिवाइसेस ही हैं। तो इन, इन इनपुट डिवाइसेस के बारे में जानना जरूरी हो जाता है। तो इनपुट डिवाइसेस क्या होते हैं, मैसेज को मस्तिष्क तक पहुंचाने के काम में आते हैं कि मुझे ये काम करना है। उसमें पहले से सारे इंस्ट्रक्शन, सारी प्रोग्रामिंग फीड है, उसके अकॉर्डिंग वो आपको रिजल्ट देता है। क्यों? क्योंकि computer का अपना कोई आईक्यू नहीं होता, उसकी कोई अपनी बुद्धि नहीं होती। तो ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी पर काम करता है, जिस पर अब पांचवी पीढ़ी काम कर रही है। तो पहला input device लिखें, कीबोर्ड। पहला input device कीबोर्ड है। इनके पहले नाम लिखेंगे, फिर वन बाय वन पढ़ेंगे। कीबोर्ड एक स्टैंडर्ड इनपुट डिवाइसेस है, यानी कि अगर आपके पास कुछ भी ना हो और कीबोर्ड हो तो आप काम चला सकते हैं। अब कुछ लोगों के दिमाग में ये विचार आएगा कि सर सबसे इजी, अ, इनपुट डिवाइसेस तो माउस है। तो माउस है तो सही, ये बिगिनर्स के लिए है, शुरुआत में जो सीखते हैं उनके लिए बहुत सरल computer को बनाने के लिए काम में आता है, ठीक है। लेकिन इससे आप कोई भी टाइपिंग कैसे करेंगे? नहीं कर पाएंगे।
तो केवल क्लिक करने से मात्र से काम थोड़ी चलेगा। इसलिए स्टैंडर्ड input device का सवाल भी आया हुआ है कि इनपुट, स्टैंडर्ड इनपुट डिवाइसेस कौन सी हैं। तो कीबोर्ड को स्टैंडर्ड इनपुट डिवाइसेस माना जाता है। तो कीबोर्ड है, दूसरा माउस है। माउस एक पॉइंटिंग डिवाइस है, वन बाई वन बाद में पढ़ेंगे, पहले नाम लिख लेते हैं। इसी प्रकार के कुछ और नाम सुने होंगे, जैसे ये है स्टाइलस। क्या है? स्टाइलस, ये वाला जो स्क्रीन पर लिखने के काम में आ रहा है, या फोन में भी आपने देखा होगा कि कुछ इस तरह के स्टाइलस से ही स्क्रीन पर कुछ लिखा जाता है, टच किया जाता है। चौथा है टच पैड, आपने देखा होगा लैपटॉप में होता है टच पैड, वो भी क्या है, एक तरह का input device है। क्या है? input device है। आप उंगली से उसके सरफेस पर यूँ कुछ चलाते हैं और जहाँ पर एरो माउस पॉइंटर पहुँच जाता है आप क्लिक कर देते हैं, दैट कॉल्ड टच पैड। तो टच पैड भी क्या है, एक input device है। इसके बाद बात करें तो हमारा डिजिटाइजर, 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 इसका काम क्या होता है कि मान लो आपके पास अभी हार्ड कॉपी पड़ी है, कोई मैटर पड़ा है लिखा हुआ, उसको आप डिजिटाइजर कर सकते हैं, अंदर ले जा सकते हैं, उसको आप डिजिटाइजर कर सकते हैं, तो डिजिटल रूप में चला जाता है वो। अगला हम पढ़ें तो जैसे बहुत सारे कुछ चीजें हैं, जैसे स्कैनर हम पढ़ते हैं, स्कैनर, स्कैनर क्या होता है, हार्ड कॉपी को, सॉरी, हार्ड कॉपी को अंदर सॉफ्ट कॉपी के रूप में कन्वर्ट करता है। आपके पास कोई इमेज है, कोई पेज है, उसकी कोई भी कॉपी आप स्कैनर पर रखें और वो उसकी छवि, उसका प्रिंट, उसकी वैसी की वैसी प्रति कॉपी आपके computer में पहुँचा देगा। दैट कॉल्ड स्कैनर. आपने देखा होगा, आपको बात करेंगे बाद में, हर चीज के बारे में बताएँगे आपको स्कैनर क्या होता है। अगला देखें तो OCR, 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 BCR, OMR, ये सभी क्या हैं, सारे के सारे स्कैनर ही हैं। तो OCR फुल फॉर्म भी बताएँगे आपको इसकी। इसके बाद OMR, जो आपके कंपटीशन एग्जाम में सीट होती हैं, जिनमें आप किसी भी क्वेश्चन का आंसर गोला करके आते हैं, उसको रीड करने के लिए एक मशीन होती है जिसको हम OMR बोलते हैं, ऑप्टिकल मार्कर रीडर या रिकॉग्निशन। एक ही बात है, सीट आपने उसके अंदर डाली, वो सारी चीजों को चेक कर देगा कि कहां कहां गोला है, जो स्पॉट है जो आपने उसको कवर किया है गोले को आंसर के रूप में, उसको रीड करता है। इसीलिए लाखों अभ्यर्थी, अ, एग्जाम देते हैं एक साथ, जल्दी से उनका रिजल्ट भी आ जाता है क्योंकि कॉपियां जल्दी चेक हो जाती हैं। इंसान के बस की बात नहीं है, इसीलिए इन चीजों को बनाया गया। OMR, अगला है बीसीआर, बार कोड रीडर। आप मॉल वगैरह में जाते हैं तो वहां कोई भी चीज आप परचेज करते हैं तो एक काउंटर लगा होता है जहां पर सारी चीजें छोड़कर उसकी एक लिस्ट तैयार करवानी पड़ती है आपको। तो वहां पर एक मशीन होती है जो उसके कैप्चर करती है उसको। उसके पीछे यूं लाइनें होती हैं जिसमें उसकी प्राइस, उसकी एक्सपायरी डेट, उसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट, किसने बनाया, ये सारी चीजें डिटेल में होती हैं, तो उसको बोलते हैं बार कोड रीडर। इसके अलावा, इसके अलावा आप माइक्रोफोन, माइक्रोफोन कौन सा होता है? ये। इससे मैं क्या कर रहा हूं, अपनी वॉइस को इनपुट दे रहा हूं और ये computer में जा रही है कहीं। तो ये भी सवाल आया हुआ है कि माइक्रोफोन इनपुट है कि आउटपुट, तो इसके बारे में ज़्यादा पता नहीं होता है। तो ये इनपुट का काम करता है, आउटपुट का काम स्पीकर करते हैं जिससे आवाज़ बाहर की ओर आती है। इनपुट, इन का मतलब अंदर, पुट का मतलब रखना, अंदर रखने का काम जो करे वो इनपुट है, और जो बाहर की ओर ले जाए चीजों को आउटपुट, बाहर की ओर रखना आउटपुट। इनपुट को हिंदी में, इनपुट को हिंदी में आगम युक्तियां भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आगम। आप हिंदी में पढ़ेंगे सवाल को तो आपको पता हो, आगम युक्ति, जिससे कोई भी काम computer के अंदर रखा जाए, पहुंचाया जाए या कमांड किया जाए। अच्छा, इसके बाद कुछ और पढ़ लेते हैं। कुछ और पढ़ें तो माइक्रोफोन हो गया, या जैसे हम कहें माइक। माइक क्या होता है? जैसे गाना गाते हैं और गाते हैं तो हाथ में पकड़कर जो वॉइस को इनपुट करवाते हैं जिस डिवाइस से, उसको बोलते हैं माइक। आपने देखा ही होगा। अगला जो है, अगले कुछ डिवाइस अगर देखें तो ट्रैक बॉल, इसमें एक नाम आता है ट्रैक बॉल। यह भी माउस की तरह ही काम करता है। ट्रैक बॉल एक गोलाकार आकृति होती है, उसको यूं चलाया जाता है। आजकल ग्राफिक्स डिजाइनर वाले कामों में इसको यूज किया जाता था पहले, तो उसको बोलते हैं। इसके अलावा कुछ नाम और देख लेते हैं अगर भूल गए हम तो। तो ये कुछ खास नाम थे। एम आई सी आर एक नाम रह गया है, M I C R, M I C R, magnetic ink character reader. आपने देखा होगा कि कुछ लोग आपको कभी-कभार चेक देते हैं, या आप भी लेनदारी में, देनदारी में, अपने व्यवहार को चलाने के लिए मार्केट में चेक का यूज करते हैं। उस चेक के नीचे कुछ नंबर्स होते हैं जिसमें जानकारी होती है कि bank कहाँ लोकेटेड है और चेक के नंबर क्या है, bank का कोड क्या है, कौन से bank का चेक है, ये सारी जानकारियां उन नंबर्स में होती है और वो नंबर मैग्नेटिक इंक से लिखे होते हैं, उभरे हुए होते हैं। आप अगर उसके सरफेस पर, चेक पर यूं हाथ रखेंगे तो आपको कुछ अक्षर नीचे की ओर बॉटम टाइप में, बॉटम में उभरे हुए दिखाई देंगे।
और आपको वो दिखेंगे कि ये किससे लिखे हुए हैं। एक ऐसी इंक के जो मैग्नेट को पिघला कर बनाई गई हो, उसको बोलते हैं मैग्नेटिक इंक से। और उन चेक की डिटेल पढ़ने के लिए उसके अंदर पहले से कुछ जानकारियाँ निहित होती हैं, उसको पढ़ने के लिए हम M I C R, magnetic ink character reader, एक एक चीजों के बारे में पढ़ेंगे, उसकी फुल फॉर्म भी पढ़ेंगे, उसको किसने बनाया, किस ईयर में बनाया, सारी चीज पढ़ेंगे। तो ये कुछ इनपुट है, इनको आप लिख लें ताकि आपको याद रहे कि कौन-कौन सी चीजें इनपुट है। कई बार नाम तो सामने आ जाते हैं लेकिन पता ही नहीं होता है कि ये इनपुट है कि आउटपुट है। तो आपको समझ में आई ये चीजें। स्कैनर क्या है, एक इनपुट डिवाइसेस है। इसके साथ कुछ और नाम लिखना चाहें तो हम वेबकैम का नाम भी लिख सकते हैं। किसका लिख सकते हैं? वेबकैम। आपने देखा होगा कि जो लोग विदेशों में रहते हैं या दूर दराज इलाकों में रहते हैं तो वेबकैम की सहायता से computer में एक स्क्रीन के आगे कैमरा लगा होता है जो आपको कैप्चर करता है। उसी तरफ दूसरी तरफ भी वहाँ computer पर एक और वेबकैम लगा होता है जो उसकी छवि को, उसके विजुअल्स को, वहाँ के विजुअल्स को आप तक भेजता है और आपके विजुअल्स को वहाँ तक भेजता है। विजुअल क्या होता है? जिसमें ग्राफिक्स हो, मतलब फोटोज हो, साउंड हो, एनिमेशन हो, चलती हुई चीजें हो, है ना, उसको हम विजुअल्स कहते हैं, जिसमें कई सारी चीजें हो, साउंड भी हो, आवाज भी हो, ध्वनि हो, चेहरा हो, ग्राफिक्स हो, फोटो हो, एक वीडियो टाइप का हो, एनिमेशन हो, हाथ हिलते डुलते हो, है ना, एनिमेशन होना चाहिए, दैट कॉल्ड विजुअल। तो ये सारा काम कौन करता है हमारा? और वेबकैम की सहायता से हमको इसको करते हैं। तो इनको नोट कर लें, ये सारी डिवाइसेज, युक्तियाँ, यंत्र, यूनिट इनपुट डिवाइसेज कहलाती हैं। लिखें आप इनको। आप अगर इनके नाम अभी लिखना चाहें तो अभी भी लिख सकते हैं इनके नाम। जैसे OCR हाथों हाथ लिख लेते हैं, उसके बारे में बात कर लेंगे। ऑप्टिकल कैरेक्टर reader, optical character reader. OMR optical marker, marker का मतलब जो आपने सपोर्ट किया है स्याही से, मार्क किया है, ऑप्टिकल मार्कर रीडर या रिकॉग्निशन, एक ही बात है, रीडर आ जाए या रिकॉग्निशन आ जाए। रिकॉग्निशन का मतलब पहचानने वाला या रीड करने वाला, रीडर। बीसीआर बार कोड रीडर अभी बात की थी हमने, कुछ इस तरह के बार्स होते हैं इस प्रकार से, आपने देखा होगा इस प्रकार से, ये काले रंग में होते हैं, जैसे मैं आपको फिर बता दूं, काले रंग में होते हैं तो इस प्रकार से होते हैं, छोटी बड़ी लाइनें होती हैं सीधी यूँ, और इसको हम कहते हैं बार कोड रीडर। और इस तरीके से एक चौकोर बॉक्स में होती हैं ये, दैट कॉल्ड बार कोड। और इसके अंदर सारी जानकारियाँ होती है प्रोडक्ट की, उसको रीड करने के काम में आता है, that called bar code reader. MICR की फुल फॉर्म भी लिखा देता हूँ आपको मैं यहाँ पर, magnetic ink character reader, magnetic ink character reader या रिकॉग्निशन। रीडर आ जाए या रिकॉग्निशन आ जाए, बात एक ही रहेगी। तो ये कुछ चीजें हैं, इनको ध्यान में रखें आप। माइक मैंने आपको बता ही दिया, बोलने के लिए, साउंड के लिए आप इसको यूज करते हैं, लेकिन इसमें आप वॉइस का थ्रो डालते हैं और कहीं बाहर से स्पीकर के थ्रू वो आपको सुनाई देता है, यहाँ computer में पहुँचता है। ट्रैक बॉल क्या होता है, एक गोलाकार आकृति होती है, माउस के जैसा ही होता है और उसको चलाया जाता है। वेबकैम बता ही दिया मैंने आपको, माइक्रोफोन बता दिया, जैसे ये माइक्रोफोन है, इसके थ्रू मेरी आवाज़ कहीं ना कहीं रिकॉर्ड हो रही है। स्कैनर क्या होते हैं, इनपुट होते हैं। आप कोई भी कागज है, जैसे मेरे पास कोई कागज है या आपके घर में कोई फोटो है, आप चाहते हैं कि इसको सेव रखना है आगे भविष्य के लिए, फ्यूचर के लिए, तो आप क्या करेंगे, स्कैनर पर उसको रख देंगे और वो उसकी ऐसी की ऐसी छवि आपके computer में डाल देगा, यानी हार्ड कॉपी से सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट करता है, उसको हम स्कैनर कहते हैं। जी आगे चलते हैं और अब पढ़ते हैं आउटपुट डिवाइसेस को। कौन-कौन सी होती है आउटपुट डिवाइसेस। आउट का मतलब बाहर की ओर और पुट का मतलब होता है रखना, दैट कॉल्ड आउटपुट डिवाइसेस।
आउटपुट डिवाइसेस। इसमें आपने सुना होगा कि प्रमुख नाम जो आता है वो प्रिंटर का आता है। क्या आता है? प्रिंटर का आता है। इसको हम स्टैंडर्ड आउटपुट डिवाइसेस के नाम से जानते हैं। स्टैंडर्ड आउटपुट जो सबसे ज्यादा प्रचलित आउटपुट है वो हमको प्रिंटर से ही मिलता है, इसलिए हम इसको स्टैंडर्ड आउटपुट डिवाइसेस भी कह देते हैं। तो ये याद रखना, इसके बारे में मैं लिख देता हूं यहां पर, आप भूल ना जाएं। इसे स्टैंडर्ड आउटपुट डिवाइस कहा जाता है। स्टैंडर्ड आउटपुट डिवाइसेस डिवाइस कहा जाता है। दूसरा इसमें जो नाम है प्रिंटर के अलावा आपने सुना होगा स्पीकर। स्पीकर का काम भी क्या है? वॉइस को बाहर की ओर फेंकना, उसका थ्रो बाहर की ओर पहुंचाना, ये स्पीकर का काम होता है। तो बाहर की ओर जो काम पहुंचाएगा वो आउटपुट डिवाइस के रूप में जाना जाएगा। अगला है तीन नंबर पर हम पढ़े इसको तो मॉनिटर। मॉनिटर क्या होता है? स्क्रीन होती है। पहले आते थे मॉनिटर जो बिजली की ज्यादा खपत करते थे, इसलिए उनके जगह आजकल एलसीडी, एलईडी, टीएफटी इनका यूज करते हैं हम। तो मॉनिटर के ही कुछ प्रकार हैं, लेकिन मैं उसको अलग-अलग लिख लेता हूं। जैसे मैं कह दूं वीडियो, ये भी मॉनिटर का ही रूप है, विजुअल डिस्प्ले यूनिट, इसका फुल फॉर्म आपको लिखा देंगे अभी। इसके अलावा टीएफटी, ये धीरे-धीरे क्या हुए कि स्क्रीन, पहले पुराने टीवी आते थे बड़ी हाइट के, बड़ी हाइट का मतलब पीछे की ओर से लंबे होते थे, उसमें ट्यूब का यूज होता था। उसके बाद उनकी साइज धीरे-धीरे कम होने लगी और आजकल एक फ्लैट इस तरीके से आता है, फ्लैट बैंड। तो इसका आकार धीरे-धीरे छोटा कैसे हुआ इसके बारे में बात करेंगे। तो ये उन्हीं की साइज है, मॉनिटर, वीडियो, टीएफटी, फिर एलसीडी, फिर एलईडी। तो इस प्रकार से इनको हम आउटपुट डिवाइसेस के रूप में जानते हैं। ये क्या लाते हैं हमारे लिए? रिजल्ट लाते हैं। हमको जो रिजल्ट चाहिए वो दिखेगा कहाँ? इनके थ्रू। मिलेगा कहाँ? इनके थ्रू। तो फुल फॉर्म लिख लीजिए वीडियो की, वीडियो की फुल फॉर्म लिख लीजिए, विजुअल। विजुअल का मतलब मैंने आपको बताया, जैसे कोई वीडियो होता है वो विजुअल होता है, तो वीडियो कहाँ से दिखेगा, यहाँ से दिखेगा, तो visual display unit, display unit. TFT का मतलब होता है थिन फिल्म, क्योंकि यहाँ पर मॉनिटर पतला होने लगा था, साइज में कम होना लगा था, तो थिन का मतलब पतला, thin film transistor, thin film transistor. LCD का फुल फॉर्म पूछ लिया जाता है कई बार, तो इसका मतलब होता है लिक्विड, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। ये अपने ज़माने में बहुत ज़्यादा प्रचलित भी हुई थी। आप देखेंगे कि जो आपकी स्क्रीन है उस पर आप जैसे उंगली को पिंच करेंगे तो कोई एक लिक्विड होता है जो फैलता है, तो लिक्विड उसमें डाला जाता था, तो उस वजह से उसको बोलते थे लिक्विड क्रिस्टल। क्रिस्टल का मतलब बहुत ही स्मूथ और बढ़िया पिक्चर या डिस्प्ले देने वाली यूनिट। तो जैसे जैसे टेक्नोलॉजी में इजाफा हुआ वैसे वैसे इनके नाम बदलते रहे। LED, light emitting diode, full form है ये डायोड। आजकल हर काम जो टेक्नोलॉजी है किसी भी डिवाइस में वो डायोड पर प्रचलित है। कैमरा है उसमें भी डायोड है, स्कैनर है उसमें भी डायोड है, कोई ना कोई। तो आजकल डायोड पर काम हो रहा है। डी का मतलब डायोड है, लाइट इमिटिंग डायोड लिख लें इसको। ये आउटपुट डिवाइसेस हैं सारी, और जो भी आपको ध्यान में आए वो सारी आउटपुट डिवाइसेस आउटपुट डिवाइसेस में गिनी जाती हैं। इसके अलावा लिख दूँ मैं तो मैं आपको प्रोजेक्टर भी कहूँ तो एक प्रोजेक्टर, प्रोजेक्टर भी क्या है, आउटपुट डिवाइसेस है। इसके अलावा मैं कहूँ प्लोटर, आप पूछेंगे सर ये प्लोटर क्या होता है? आप प्रिंटर को जानते हैं? जानते हैं सर। एक प्रिंटर होता है, उसमें कागज यूँ रखे जाते हैं, जैसे ही computer से कोई कमांड दी जाती है तो स्क्रीन पर जो भी मैटर होता है वो कागज के रूप में बाहर आ जाता है, यानी सॉफ्ट कॉपी से, आ, सॉफ्ट कॉपी से हार्ड कॉपी के रूप में आ जाता है। जो computer में स्क्रीन पर दिखाई दे रहा था अब एक कॉपी बनकर कागज पर छप जाएगा, जिसको मैं छू सकता हूं उसको मैं हार्ड कॉपी कहता हूं।
ठीक है, लेकिन ऐसी भी चीजें होती है जैसे आप देखते हैं कि आप अपने शहरों में घूमते हैं, बाजारों में घूमते हैं तो बड़े-बड़े होर्डिंग्स लगे होते हैं, है ना, चादर पर कुछ लिखा होता है, प्लास्टिक के रैपर पर कुछ लिखा होता है, और वो ऐसी साइज होती है जो प्रिंटर में नहीं आ सकती। तो ऐसी साइज के, अ, पेपर छापने के लिए, बैनर होर्डिंग छापने के लिए आपको प्लोटर की आवश्यकता पड़ती है, तो दैट कॉल्ड प्लोटर। नोट करें इसको आप। आगे बढ़ें, अब बात करते हैं एक एक कर कर के सर कीबोर्ड क्या होता है, कितनी कीज आती हैं, कीबोर्ड में सबसे बड़ा बटन कौन सा होता है, इसको बनाने वाले इन्वेंटर, फादर ऑफ कीबोर्ड किसे कहा जाता है, किस ईयर में इसको बनाया गया। तो यहाँ से बहुत से सवाल बन जाते हैं। कीबोर्ड क्योंकि एक स्टैंडर्ड input device है तो यहाँ से सवाल बनना भी लाजमी है। तो पहले अभी हम कीबोर्ड के बारे में पढ़ते हैं। हेडिंग डालिए कीबोर्ड। तो कीबोर्ड के बारे में लिखिए, यह एक, यह एक स्टैंडर्ड input device है। अभी लिखा था लेकिन फिर स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड input device है, input device है। सर ये तो पता लग गया। और अगर कोई पूछा जाए कि चार ऑप्शन दे दिए जाएँ और उसमें से ये पूछा जाए कौन सी input device है, तो नाम लिखाए हैं आपने, याद रहेंगे हमें, हम छांट कर बता सकते हैं कि कौन सा सही अल्टरनेट है, आंसर कौन सा है। इसके बाद अगर आउटपुट डिवाइस पूछे जाए तो भी हमको पता है सर कौन कौन सी है, तो उसमें से एक कहीं एक अल्टरनेट, एक विकल्प, एक एक्सप्रेशन आंसर में होगा तो हम चुन सकते हैं। अगर ऐसा आ जाए कि इनपुट, स्टैंडर्ड input device कौन सी है, तो सर कीबोर्ड है। कौन सी है? कीबोर्ड है सर।
अब बात करते हैं कि इसको बनाया किसने, तो इसके जो इन्वेंटर हैं, क्रिएटर, इन्वेंटर, इसके बारे में बात करें, अच्छा नाम है, बहुत ही प्रचलित नाम है, Christopher Latham Sholes. Christopher Latham Sholes, Christopher Latham Sholes. इसको मैं हिंदी में भी लिख देता हूं, क्रिस्टोफर। कुछ मूवी में ये नाम भी बहुत प्रचलित हुआ है, क्रिस्टोफर, क्रिस्टोफर लैथम सोल्स। ये बेसिकली पॉलिटिशियंस थे, पॉलिटिक्स भी करते थे, इनके बहुत बड़ा परिवार भी था, बच्चे भी बहुत सारे खूब थे इनके, इन्होंने शादियां भी दो तीन की, और इनको टाइपराइटर का जनक भी माना जाता है, टाइपराइटर का जनक भी माना जाता है या कहा जाता है। हम देखते हैं कि जो टाइपराइटर था, हमने देखा था या हम जानते भी हैं, टाइपराइटर, टाइपराइटर अभी कुछ जमाने पहले की बात है, सात चार पाँच साल पहले की, कि देखने को मिल जाते थे, आजकल कम हो गए हैं। हम कलेक्टरी जाते थे या कोर्ट में जाते थे कोई काम करवाने, वहां पर टाइपराइटर बैठा होता था, साउंड आता था खट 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 खट, कागज आगे की ओर सरकता था, वापस उसको लाता था, इक्वल करता था, फिर छाप देता था उस पर। और एक बटन को एक बार छापता था तो उसको दबाए रखने पर आगे वो प्रिंट नहीं होता, तो उसको उठाने के बाद उंगली को दोबारा आप उस पर प्रेस करें तभी वो अक्षर दोबारा प्रिंट होगा। कीबोर्ड में ऐसा नहीं है। तो टाइपराइटर के जनक के रूप में भी जाना जाता है। यदि आपसे सवाल पूछ लिया जाए कीबोर्ड के जनक या टाइपराइटर के जनक, तो जनक भी कहा जाता है। जनक का मतलब जिसने जन्म दिया कहा जाता है। I hope आपको राइटिंग समझ में आ रही हो, चीज़ें समझ में आ रही हो। बहुत बेहतर तरीके से हम आगे बढ़ रहे हैं स्टेप बाय स्टेप। बहुत आराम से मैं चीज़ें करवा रहा हूं ताकि एक दो पांच क्वेश्चन भी मेरे पढ़ाए हुए में से आए दस क्वेश्चन में दिल्ली पुलिस में या कहीं पर भी आपको बेनिफिट दे, तो ये मेरे लिए बहुत बड़ा योगदान होगा आपके लिए। तो टाइपराइटर के जनक भी कहा जाता है। इसका कहा जाता है कि अठारह सौ अड़सठ में कीबोर्ड को बनाया गया, अठारह सौ अड़सठ में।
इन्होंने बना दिया था। इन्होंने टाइपराइटर से परेशान होकर इसको बनाया, क्योंकि टाइपराइटर में जो कुंजियाँ होती थी, कीज होती थी, जिसमें ए बी सी डी या कोई नंबर्स होते थे, वो कीज जो होती थी वो लोहे की होती थी, और अगर आप थोड़े दिन काम उस पर ना करते तो उसमें जंग लग जाता था, उसको दबाने में बड़ी दिक्कत आती थी। और उसमें जो अक्षर जो थे, आजकल जो कीबोर्ड में जैसे अरेंज किए हुए हैं उस तरीके से नहीं थे, तो टाइपिंग में स्पीड भी नहीं बढ़ती थी, सोचना पड़ता था आपको। अब यहाँ कीबोर्ड पे कहीं दो कुंजियों पे दो साइन होते हैं जिनके बारे में हमको पता ही नहीं होता है, वो फिंगर्स को रखने के लिए होती है, टाइपिंग स्पीड बढ़ाने के लिए होती है। खैर, अठारह सौ अड़सठ में किया इसका। कीबोर्ड में, कीबोर्ड में 101, 104 से 108 तक बटन होते हैं। हमारा जो कीबोर्ड है उसमें कितने बटन होते हैं? 104 से लेकर 108 तक बटन होते हैं। या तो 104 पर टिक करेंगे आप या 108 पर करेंगे। सर दोनों ही ऑप्शन आ गए तो, तो 104 को प्रायोरिटी देंगे। सर 104 नहीं आया तो 108 को देंगे। सर दोनों ही आ गए तो 104 को देंगे। तो प्रायोरिटी किसको देंगे हम? 104 को देंगे। इसको मैं हाईलाइट कर देता हूं थोड़ा सा। 104। एक स्टैंडर्ड कीबोर्ड में कितने बटन होते हैं? 104 बटन होते हैं। अगर 104 ना हो ऑप्शन में तो सेकंड अल्टरनेट जो आप चुनेंगे वो 108 बटन वाला चुनेंगे। अगर दोनों आ जाए तो आपको 104 वाला चुनना है। बात क्लियर है? ओके। अब बात करते हैं कि सर कीबोर्ड में तो बहुत सारे बटन्स होते हैं, वो क्या-क्या काम करते हैं उसके बारे में बात बताएं आप मेरे को। तो चलिए हम कीबोर्ड पर ही चलते हैं, कीबोर्ड पर चलते हैं। ये हमारा कीबोर्ड है, ये हमारा कीबोर्ड है, इसके बारे में बात करते हैं। तो आपने देखा होगा कीबोर्ड दो तरह के होते हैं। एक तो वायर से जुड़ा हुआ होता है जिसमें वायर होता है, एक विदाउट वायर होता है। यानी हमारे पास दो मीडियम है, दो तरीके हैं किसी भी चीज को कनेक्ट करने के, या तो वायर के सहारे या विदाउट वायर, वायर या विदाउट वायर। ठीक है। तो अभी कीबोर्ड आपके सामने है, तो यहां आपको कुछ दिखाई दे रहा होगा। जैसे मैं आपको यहां दिखा दूं कि यहां एक एस्केप बटन आपको दिखाई दे रहा होगा। एस्केप, इसकी कम कर लेते हैं थोड़ा। एस्केप बटन दिखाई दे रहा है आपको। ये एस्केप बटन जो होता है इसका फुल फॉर्म होता है escape, E S C A P, इसका मतलब होता है बाहर निकलना। कई बार क्या होता है कि हमसे कोई माउस या कीबोर्ड का बटन या कोहनी लग जाती है, कोई मेन्यू आ जाता है, मेन्यू आ जाते हैं, कमांड लिखे हुए आ जाते हैं। अब आप सोचते हैं ये क्या आ गया, लेकिन आपको उसकी जरूरत नहीं, जरूरत नहीं तो आप उसको हटा सकते हैं। किससे हटाएँगे? एस्केप। इसका मतलब होता है बाहर निकलना या फरार हो जाना या निकलकर कहीं और चले जाना, दैट कॉल्ड एस्केप। तो एस्केप का काम पूछ लिया जाता है। इसके बाद ये होता है आपका न्यूमेरिक पैड, जिस पर केवल और केवल नंबर्स होते हैं, इसको बोलते हैं न्यूमेरिक कीबोर्ड, न्यूमेरिक कीपैड। जैसे कैलकुलेटर में होता है वैसे ही इसे आप एक हाथ से टाइप कर सकते हैं सारी चीजें। यहां पर एक बटन है नम लॉक, क्या लिखा है? नम लॉक लिखा है। मैं यहां पर लिख देता हूं नम लॉक लिखा है। इससे क्या हो जाएगा सर? यहां पर कुछ इंडिकेटर, इंडिकेटर होते हैं जो इंडिकेट करते हैं कि कौन सा काम होगा कौन सा नहीं होगा। आपने देखा होगा कीबोर्ड में दाईं तरफ टॉप पर, दाईं तरफ टॉप पर कुछ इंडिकेटर होते हैं जो कभी जलते हैं कभी बंद हो जाते हैं, तो वो यही होते हैं। ये जो नम लॉक जो होता है, कई बार हम इसको काम में लेने की कोशिश करते हैं लेकिन कुछ भी हमको रिजल्ट नहीं मिलता। क्यों? क्योंकि ये बंद होता है। आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहां लाइट आ जाएगी। लाइट आने का मतलब अब ये काम करेगा, और आप चाहते हैं कि ना काम करे तो अब दोबारा आप इसी बटन को दबा दें, वो लाइट ऑफ हो जाएगी, इसका मतलब काम भी बंद हो जाएगा। अब बात आ जाती है यहां पर, ये क्या है? एक टॉगल बटन है। क्या है? Toggle button. Sir toggle button कहते किसको हैं? जैसे आपने फैन ऑन किया, हमारे लाइट वाले स्विच होते हैं, आपने फैन ऑन किया, हो गया। अब बंद किससे करेंगे? कोई दूसरे बटन से करेंगे क्या? नहीं, वही बटन है जो ऑन का भी है और ऑफ का भी है। ऐसी कमांड, ऐसे बटन जो एक बार ऑन का काम करते हैं और एक बार ऑफ का काम करते हैं, मतलब एक बार इफेक्ट लगाते हैं और दूसरी बार इफेक्ट को हटा देते हैं। ऐसे कमांड, ऐसे बटन टॉगल बटन कहलाते हैं। तो यहां पर एक और टॉगल बटन है, कैप्स लॉक। ये क्या करेगा? अगर ये ऑन होगा, टाइप तो होगा ये, यहां पर ये सारे के सारे बटन अल्फा न्यूमेरिक हैं। ये कीबोर्ड अलग है जो कहता है अल्फा न्यूमेरिक, आपको नंबर चाहिए तो भी ले सकते हो, आपको लेटर चाहिए तो भी ले सकते हो। यहां से केवल नंबर मिलेंगे तो इसलिए नंबर कीपैड हुआ। यहां से दोनों मिलेंगे, साइंस में मिलेंगे, सिंबल भी मिलेंगे। इसमें क्या मिलेगा आपको? आपको मिलेगा सर सिंबल भी मिलेंगे मेरे को।
और क्या मिलेगा सर? लेटर भी मिलेंगे मेरे को, बिल्कुल। और क्या मिलेगा? नंबर भी मिलेंगे मेरे को। तो ये तीनों चीज जिसमें मिले उसको अल्फा न्यूमेरिक कीबोर्ड कहते हैं, अल्फा न्यूमेरिक कीबोर्ड कहते हैं, अल्फा न्यूमेरिक कीबोर्ड कहते हैं। समझ में आ गई बात? अब और बात कर लेते हैं। सर अभी बात इसकी चल रही थी, इसकी बात चल रही थी कि कैप्स लॉक, कैप्स लॉक क्या काम करता है। अगर आप टाइप करेंगे जनरली तो टाइप होगा, लेकिन लोअर केस में होगा, छोटी एबीसीडी में टाइप होगा। कई बार हमको रिक्वायरमेंट फील होती है कि बड़े लेटर्स में लिखें, तो जैसे ही आप इसको क्लिक करेंगे यहां लाइट आ जाएगी। लाइट आने का मतलब इसका इफेक्ट चालू है, यानी कि ऑन है। तो ऑन और ऑफ दोनों का काम करेगा ये। तो ये भी किस तरह का बटन हुआ? ये भी टॉगल बटन हुआ। क्या हुआ? Toggle button. ओके, ये भी क्या हुआ? एक टॉगल बटन हुआ जो इफेक्ट लगाएगा और हटाएगा। कीबोर्ड में सबसे सबसे बड़ा बटन, कीबोर्ड में सबसे बड़ा बटन कौन सा होता है? स्पेस बार होता है। क्या होता है? Space bar. कीबोर्ड में सबसे बड़ा बटन पूछ लिया जाए तो आप देख रहे हैं कीबोर्ड में सबसे बड़ा बटन, इसके जितना बड़ा साइज का बटन कोई भी नहीं है। बार का मतलब लंबाई में ज्यादा होना, तो स्पेस बार कहते हैं इसको। क्या कहते हैं? स्पेस बार। तो सबसे बड़ा बटन है। अब बात करते हैं कि ये बैक स्पेस है, यहां पर क्या है? बैक स्पेस। ये बटन काम क्या करता है? जैसे मान लो आप कुछ भी लिख रहे हैं, कोई डॉक्यूमेंट तैयार कर रहे हैं, कोई मैटर तैयार कर रहे हैं, कोई एप्लीकेशन तैयार कर रहे हैं, या कोई किताब प्रिंट करना चाहते हैं, उसका मैटर टाइप कर रहे हैं, गलती हो गई आपसे, तो आप देखते होंगे कि एक कर्सर होता है। क्या होता है? ऐसा एक कर्सर होता है वहां पर जो ब्लिंक करता है, ऑफ जिप करता है, कभी आता है कभी जाता है। तो उसके बाईं साइड के अक्षरों को, बाईं साइड के अक्षरों को डिलीट करने के लिए काम में आता है। किस काम में आता है? कर्सर के, शायद आपको दिखेगा नहीं है, और दिखेगा नहीं तो हटा देते हैं, दूसरा पेन यूज में ले लेते हैं हम, और वो रेड ले लेते हैं। तो ये क्या काम करेगा भाई? ये काम क्या करता है? कर्सर के बाईं ओर के अक्षरों को डिलीट करता है या मिटाता है, रिमूव करता है, अक्षरों को हटाता है।
समझ आई बात? बैक स्पेस का ये काम है। लेकिन यहां पर एक और बटन है डिलीट। कौन सा बटन? डिलीट, ये रहा। ये काम क्या करता है? ये कर्सर के दाईं तरफ के बटन को, कर्सर के दाईं तरफ के मैटर को, अक्षरों को, टेक्स्ट को, लेटर्स को हटाने का काम करता है। अगर आप कहें कि सर हम उधर आ जाएंगे तो ये तो टाइम वेस्ट हुआ। तो एक अच्छा ऑपरेटर वही है जो कम समय में काम करे, कीबोर्ड से काम करे, जल्दी काम करे, एक्यूरेसी के साथ काम करे। तो डिलीट क्या करता है? कर्सर लिखें, कर्सर। कर्सर क्या होता है? जो ऑफ जिप करता है, ब्लैंक करता है, ऐसे आता है जाता है। कर्सर के दाईं तरफ के अक्षरों को मिटाता है या डिलीट करता है, बात एक ही है, हटाता है। I hope आपको बात समझ आ रही होगी। इसके बाद बाएं दाएं ऊपर नीचे जाने के लिए कौन से बटनों का सहारा लिया जाता है, उनको क्या कहते हैं? Up down left right arrows को क्या कहते हैं? तो आप यहां देख रहे हैं वो चीजें। इसको क्या कहते हैं? नेविगेशन। नेविगेशन, नेविगेशन बार भी कह देते हैं, नेविगेशन एरिया भी कह देते हैं। जितने बड़े डॉक्यूमेंट में आप काम करें, चाहे हजार पेज बनाएं, सौ बनाएं, एक बनाएं, पांच बनाएं, जितनी दूरी में आपने काम किया है उसमें लेफ्ट, राइट, अप और डाउन जाने के लिए इन एरो का या तीरों का यूज लिया जाता है, जिसको आप नेविगेशन कहते हैं, नेविगेशन एरोज कहते हैं, नेविगेशन बार या नेविगेशन एरोज, ये ज्यादा बेटर नाम है इसका, नेविगेशन एरो के नाम से जानते हैं। फिर यहां आप देखेंगे कि कुछ F1 से लेकर F1 से लेकर F12 तक कुछ कीज हैं, इनको बोलते हैं हम फंक्शन कीज। क्या कहते हैं? फंक्शन कीज। इसको हम कहते हैं फंक्शन कीज। क्या कहते हैं? फंक्शन कीज या स्पेशल कीज भी कहते हैं। फंक्शन कीज का काम हर प्रोग्राम में अलग तरीके का होता है, चेंज होता रहता है। जैसे F11 मैक्सिमाइज का काम करता है, F2 एडिटिंग का काम करता है, F1 हेल्प का काम करता है। उसी प्रकार से अलग-अलग काम होते हैं इनके। तो हम अलग प्रोग्रामों में इनको अलग-अलग काम होता है, इनको हम फंक्शन कीज कहते हैं। सवाल आ जाता है कीबोर्ड में ऊपर ही ऊपर F1 से लेकर F12 तक की कुंजियों को, कुंजियों का मतलब कीज, बटन को क्या कहते हैं? तो हम फंक्शन कीज कहते हैं। ओके, इसके अलावा बहुत से बटन और हैं यहां पर, होम, शुरुआत में जाने के लिए, एंड अंत में जाने के लिए, पेज अप एक एक पेज ऊपर जाने के लिए, एक एक पेज नीचे जाने के लिए। ओके, तो ये कीबोर्ड था। मोटा मोटी मैंने आपको हर चीज सारी बात बता दी है। तो आपको कीबोर्ड के बारे में बता दिया कि क्रिस्टोफर लेथम सोल्स ने इसको बनाया 1868 में। 104 से लेकर 108 तक कीज होती हैं, सवाल बनते हैं। स्टैंडर्ड डिवाइस है इनपुट के रूप में, और इनके सारे बटन्स का यूज क्या है आप कर कर देख सकते हैं। शॉर्टकट की बनती है वो यहीं से बनती है। दो बटन की बात और करते हैं सर, एक एंटर होता है। एंटर क्या काम करता है? एंटर सर लाइन में लाइन, नई लाइन शुरू करने के लिए, नई लाइन शुरू करने के लिए। जब भी आप कोई मैटर लिख रहे हैं और आपको लाइन बदलनी है तो आप एंटर कर सकते हैं। और प्रोग्रामिंग जब आप कर रहे होते हैं, कोडिंग जब आप कर रहे हैं, तो एंटर का मतलब हाँ होता है, एक्सेप्ट करना होता है, यस करना होता है। तो इसके मतलब ये होते हैं। अब आपको पूछेंगे कि सर एंटर यहां पर भी है और एंटर यहां पर भी है, ये रहा, एक ही काम है। काम जब आप यहां करें तो आप देखेंगे कि यहां पर, यहां पर जे के पास और यहां एफ के पास कुछ आपको लाइन मिलेगी, ऐसे बार मिलेगी। इसका मतलब होता है इस प्रकार से आप हाथ को रखें, यहां पर हाथ को रखें, जैसे मेरे सैम्पल्स गए हैं इस प्रकार से पॉइंटिंग, इस प्रकार से और इस प्रकार से। अंगूठे रहते हैं स्पेस से तो आप जल्दी काम कर सकते हैं। तो एंटर दो हैं लेकिन दोनों का काम एक है। शिफ्ट है दो, दोनों का काम एक है। शिफ्ट का काम क्या है सर? अक्षरों को बड़ा करना। शिफ्ट के साथ कोई भी अक्षर आप टाइप कीजिए वो बड़ा हो जाएगा। अक्षरों को बड़ा करना इसका काम है। इसके अलावा एल्ट और कंट्रोल सी, सी टी आर एल, इसका मतलब होता है कंट्रोल। कंट्रोल और एल्टर मॉडिफायर कीज कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? मॉडिफायर कीज। ये दोनों ही क्या हैं? मॉडिफायर कीज हैं। ये कभी भी अकेले काम नहीं करते। एल्ट और कंट्रोल, आपने जितने भी शॉर्टकट कीज सुनी होंगी वो एल्ट और कंट्रोल के साथ सुनी होगी मैक्सिममली। इसके अलावा फंक्शन कीज भी कई बार शॉर्टकट कीज का काम करता है, जैसे F seven spelling and grammar का काम करता है, एफ ग्यारह मैक्सिमाइज का काम करता है, एफ वन हेल्प का काम करता है, एफ टू एडिटिंग का काम करता है। और ये होता है हमारा विंडो बटन। क्या होता है? Window button. विंडो बटन का काम क्या होता है? किसी भी प्रोग्राम को शुरू करना हो कीबोर्ड के थ्रू तो, तो सर विंडो बटन दबाओ, प्रोग्राम की लिस्ट आ जाएगी, एरो की से जाइए ऊपर नीचे जो काम चुनना हो एंटर कर दीजिए, प्रोग्राम आपके सामने होगा। तो ये था कीबोर्ड से ऑपरेट करना या कीबोर्ड को ऑपरेट करना, कीबोर्ड की कौन सी कुंजी किस काम में आती है। तो आज की क्लास को यहीं विराम देते हैं और अगली क्लास से हम और इनपुट डिवाइसेस पढ़ेंगे जहां से सवाल बनते हैं, जैसे माउस से बनते हैं, जैसे स्कैनर से बनते हैं, बार, बार कोड रीडर से बनते हैं, तो इनको हम पढ़ेंगे। फिर उसके बाद आउटपुट डिवाइसेस को पढ़ेंगे और उसके बाद एएलयू क्या है, क्या काम करता है, सॉफ्टवेयर को पढ़ेंगे, ऑपरेटिंग सिस्टम को पढ़ेंगे। इस तरीके से हम एक एक स्टेप नॉलेज को कलेक्ट करते हुए क्लासेस में आगे बढ़ेंगे। आज की क्लास को यहीं विराम देते हैं, आज की बात यहीं ख़त्म करते हैं, बाकी की बात हम अगली क्लास में करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।